देश में जब भी टकराव होगा तो सवाल उठेंगे कि मुद्दा प्रायोजित है या प्रासंगिक है। तो आज ऐसे ही एक मेहमान हमारे साथ होंगे Third Degree में। मैं श्वेता सिंह और अंजना ओम कश्यप उन सवालों को आपके सामने रखने के लिए आए।
क्या वो देश में इस्लामोफोबिया का रोना रोकर मुसलमानों के दिल में डर जिंदा रखना चाहते हैं? क्या वो बीजेपी पर प्रहार के लिए इस देश के मुसलमानों को हथियार बनाकर उन्हें डर और खौफ में धकेल रहे हैं? इन्हीं तमाम सवालों पर जानेंगे और ये भी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के खिलाफ बोलने का मतलब क्या है? क्या एक बार फिर उसी वोट बैंक को साधने की कोशिश कर रहे हैं? इसी के साथ ये सवाल भी होगा कि आखिर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सिर्फ हिंदू मुस्लिम पॉलिटिक्स करके राजनीति में कहां तक बढ़ पाएंगे? इन्हीं तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए आइए स्वागत करते हैं Third Degree की कुर्सी पर असदुद्दीन ओवैसी, एआइएमआइएम के अध्यक्ष और सांसद। आइए ओवैसी साहब।
और चूंकि Third Degree है और हमारा एक तीसरा इंटरोगेटर भी यहां पर रहता है, तो आपके ही राज्य से, आपके ही शहर से, हैदराबाद के हमारे जो कॉरेस्पॉन्डेंट है अब्दुल बशीर, उनको मैं बुलाऊंगी। आइए अब्दुल।
ओवैसी साहब, मोहन भागवत ड्रामा कर रहे हैं। अगर वो मस्जिद मदरसे में ना जाएं तो आपको तकलीफ, अगर वो चले जाएं, बच्चों से मिले, इमामों से मिले, इमाम उन्हें राष्ट्रपिता और, अ, कह दें राष्ट्र ऋषि, तो आपको तकलीफ। हजम ही नहीं होता ओवैसी साहब को। चाहते क्या हैं आप संघ से?
ये इमाम साहब को नहीं मालूम पिता कौन है, ये ताजुब की बात है। भाई माने राष्ट्रपिता कौन है? नहीं, अगर मोहन भागवत साहब कहीं भी जा सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, मगर अगर वो ये एक आउटरीच का प्रोग्राम समझ कर कर रहे हैं तो वो बिलकिस बानो से मिल लेते, बिलकिस बानो के हस्बैंड को बुला लेते कि भैया हम आपके साथ हैं, आपको इंसाफ दिलाएंगे। बिलकिस बानो भी हमारी बेटी की तरह है।
आप अंकिता से मिले क्या?
किससे?
जिसके साथ उत्तराखंड में सब कुछ हुआ, आप मिले?
हमारे हमारे
हर कोई कैसे किसी से मिल सकता है? आपको प्रॉब्लम है RSS से।
सुने, नहीं, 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 एक, एक मिनट, बिल्कुल प्रॉब्लम है और रहेगी, आइडियोलॉजी की बुनियाद पर रहेगी। सवाल ये पैदा होता, आप अंकिता की बात कर रहे हैं, आपने तो बुलडोजर लगा दिया, सीन ऑफ क्राइम को ही बर्बाद कर दिया, आपने बचा दिया उन्हें क्यों उसको भाजपा ने, आप उसको रखते हैं ना।
नहीं नहीं, मैं तो पूछ रही हूँ कि आप बिलकिस बानो का नाम दस बार लेंगे, लेकिन अंकिता पर आप चर्चा बाद में करेंगे।
नहीं, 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 बिल्कुल नहीं।
नहीं, आप, आपने ये नहीं क्यों नहीं पूछा कि अंकिता से मिलने क्यों नहीं गए?
आप कित, कित, कितने म, नहीं, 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 देखिए, अगर वो मदरसा गए नहीं गए, क्यों गए भाई?
क्योंकि आपको बिलकिस का मजहब दिखता है। हम्म
आप एक मैसेज देना चाह रहे मुसलमानों को, गए ना, उसके हम जवाब, जवाब दे रहे हैं आपको।
हम्म हाँ,
मुसलमानों को मैसेज देने में क्या गलती है? अगर वो वाकई मिलना चाहते हैं, मस्जिद जाना चाहते हैं, मदरसे में बच्चों से उन्होंने कुरान की आयतें सुनी है, क्या दिक्कत क्या है इसमें?
नहीं, क्या नहीं, आप किसी से भी मिल सकते, मिलिए ना।
आप जाकर उन लोगों से भी तो मिलिए, पीड़ित परिवारों से जो विक्टिम है, जिनको इंसाफ नहीं मिला है। आप ऐसे आदमी के पास जा रहे हो शुरू से आपका ही प्यादा है वो।
प्यादा है।
हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल है, उन्हीं का आदमी है वो, बरसों से।
अगर कोई उनकी तारीफ कर दे तो वो प्यादा होता है।
नहीं नहीं, आप इन अंजना ओम कश्यप के प्रोग्राम में हम बैठे थे कई साल पहले, जब हमारी जब दाढ़ी उतनी वाइट नहीं थी, आप देख लीजिए उस वक्त वो, वो क्या, क्या तारीफ के पुल नहीं बांध रहे थे बीजेपी को, RSS को। अब वो RSS चीफ को अगर पिता कहते हैं तो मैं क्या कर सकता हूं उनको? उनको मालूम ही नहीं कौन राष्ट्रपिता है कौन पिता है। जाइए, कौन नहीं। हम ये बोल रहे हैं कि आप जब मुस्लिम मुसलमानों को एक मैसेज देना चाह रहे, आपको कौन रोकता है बिलकिस बानो से मिलने के लिए? आप मिलिए ना, क्यों नहीं मिलते आप? आप अखलाक की फैमिली से मिलिए, पीलू खान की फैमिली से मिलिए, रकबर की फैमिली से मिलिए, आप नहीं मिलना चाह रहे।
हैदराबाद के मदरसों मस्जिद में आना चाहेंगे तो आप निमंत्रण देंगे मोहन भागवत को,
नहीं, मैं, मैं, मैं क्यों दूंगा उनको? मैं बिल्कुल नहीं दूंगा, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता।
स्वागत करेंगे इस कदम का कि वो आ रहे हैं।
आप देखिए, आपकी आइडियोलॉजी में क्या है हम पढ़ चुके हैं और पढ़ रहे हैं और देख रहे हैं प्रैक्टिकली। मेरे कान में फूल लगा नहीं है, मैं पढ़ता हूं, देखता हूं RSS क्या है, उनकी किताबों में क्या लिखा है। बल्कि बंच ऑफ थॉट्स के चैप्टर 11 में आ, उस किताब में लिख दिया गया कि मुसलमान और क्रिश्चियन इंटरनल थ्रेट है मुसलमानों के लिए। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने।
आपकी आइडियोलॉजी भी कौन सा उनको स्वीकार कर रही है?
मेरी आइडियोलॉजी यकीनन भाजपा और RSS के खिलाफ थी और रहेगी, और उन तमाम सो कॉल्ड सेकुलर पार्टीज की। मगर ये बोलना कि मैं किसी एक समुदाय के खिलाफ हूं, बिल्कुल गलत है वो।
सर, डीएनए दोनों का, दो, चाहे कोई भी मजहब के हो, एक ही है, ये बता रहे हैं। आपने भी यही बात की थी कि पहले
सुनिए, ये सब बेकार बकवास की बातें हैं। भारत कैसे बना? अब एक स्टडी आ चुकी है कि पैंसठ हजार साल पहले ईरान से किसान भारत को आए थे, फिर आपके सेंट्रल एशिया, ईस्ट एशिया से आए, फिर चौथा आर्यन आए, इसके बाद भारत बना। फिराक का जो शेर है ना कि कारवां आते गए और काफिले आते गए और कारवां बनता गया, यह सब बना। डीएनए क्या मतलब? कौन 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 सा प्रूफ है बताइए, कौन सा प्रूफ है इसका? आप इस बात को मानते नहीं है ना कि बीजेपी RSS बात को मानती नहीं है कि भारत एक प्लुरलिज्म और डाइवर्स कंट्री है। आप ये कहते हैं कि नहीं सब हमारी तरह है, नहीं है आपकी तरह हम।
किसके हैं आप? मुगलों के वंशज हैं?
देखिए मैडम, मैं बिल्कुल बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं हजरत आदम अलैहिस्सलाम मेरे बाप हैं, मेरे बाप हैं आदम अलैहिस्सलाम, मेरा मानना है।
सीधा सवाल पूछ रही हूं ना, क्योंकि आप जो कहने की कोशिश कर रहे हैं इशारों में साफ बोलिए, क्या है आप मुगलों के वंशज?
आप मुगलों की बात करते हैं, भाई ये मुगल वो लोग हैं जिन्होंने अंग्रेजों की तरह पैसा यहां से निकालकर उज्बेकिस्तान नहीं भिजाया, न अफगानिस्तान भिजाया, यहीं पर पैसों का इस्तेमाल किया। और इन अंग्रेजों की 200 साल की सत्ता में सबसे ज्यादा अगर आ, लोग मरे करीब 10-15 लाख तो बंगाल में मरे, कि उन्होंने पैसा लेके चले गए। वर्ल्ड वॉर में चर्चिल ने पूरा पैसा मंगवा लिया था। ये हकीकत है।
नहीं, अंग्रेजों की खूब बुराई कीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मंदिर तोड़ने वालों की प्रशंसा क्यों करते हैं आप?
बाहर हाँ ने, दे, दे, कौन कोई आपको गलत फहमी है।
अपने आप को उनका वंशज बनाकर उनका महिमा मंडन क्यों करते हैं आप?
मंदिर क्या हिंदू राजाओं ने नहीं तोड़ी?
तारीख में पढ़ लीजिए आप, जो कोई करता था हमला वहां पर दौलत तोड़ते थे, वो सब तोड़े उन्होंने,
मुगलों ने भी तोड़े ना मंदिर।
बिल्कुल सबने तोड़े, हर राजाओं ने तोड़े, मगर एक डेमोक्रेटिक कंट्री में किसने मस्जिद को तोड़ा वो बता दीजिए आप। उस वक्त तो संविधान नहीं था, ना कोई फंडामेंटल राइट्स थे। एक डेमोक्रेटिक कंट्री में आजादी मिलने के बाद किसने मस्जिद को तोड़ा बता दीजिए, सुप्रीम कोर्ट को वादा करने के बाद भी।
मोहन भागवत कहते हैं कि वो चाहते हैं कि सब मिलजुल कर रहें, एक साथ रहें, इसीलिए वो ये दौरे कर रहे हैं। आपको इस पर भी ऐतराज क्यों हो आखिर? अगर डीएनए वाली बात भी एक सही मंशा से कही जाए कि हम सब एक हैं, तो क्या हर हिंदुस्तानी एक नहीं है?
नहीं, आ, आप मोहन बिल्कुल हैं, मगर आप ये समझते हैं कि हम इंटरनल थ्रेट है मुसलमान और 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 ईसाई। आपके बड़े बड़े लीडर्स ने दीनदयाल उपाध्याय ने उर्दू के बारे में और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बारे में क्या कहा आप देख लीजिए। क्या मोहन भागवत ने नहीं कहा था कि मुसलमान चोरी का सामान है? कलकत्ता की स्पीच में कहा था। आप आप कौन सा मिलाने की बात कर रहे हैं बताइए ना। आप कहते हैं कि नहीं हिंदुत्व की आइडियोलॉजी को मानना पड़ेगा, मैं रिजेक्ट करता हूं, नहीं मानता हूं उसको मैं। आप कहेंगे कि नहीं आप भारतीयता में आ जाइए, कौन सी भारतीयता? इंडियन नेशनलिज्म की बात करिए मुझसे आप, मैं तैयार हूं उसमें। आपकी आइडियोलॉजी में अगर मैं घुल मिल जाऊंगा तभी मैं वफादार हूं, मैं मुझे जरूरत ही नहीं है इन चीजों की। ये उनका हमारा झगड़ा उनका आइडियोलॉजी के बुनियाद पर है।
जब आप मानते हैं कि मुसलमान वो वो समझते हैं कि मुसलमान ठीक नहीं है और जो जो भी आप कह रहे हैं उनके बारे में, आप क्या आपको क्या लगता है कि उनका ये मदरसे में सर्वे करना, ये मदरसे में आना, बच्चों से बातचीत करना, इससे जानने तो दीजिए उनको।
कौन रोक रहा भाई?
आप फिर हैदराबाद नहीं बुलाने की बात कर रहे हैं, हैदराबाद, हैदराबाद
नहीं बिल में आ, नहीं अगर नहीं मेरे मदरसा होगा, मेरे जानने वालों का होगा और मुझसे के पूछेंगे कि भाई ये मदरसे में बुलाएंगे, हम बोले मत बुलाओ उनको। आप मदरसा सर्वे क्यों करा रहे हैं? इसके बाद आपको डेटा मिलेगा, क्या करेंगे आप? परेशान करेंगे मदरसों को। आपने आसाम में भाजपा की सरकार है, कितने मदरसों को तोड़ दिया आपने सिर्फ इस शक की बुनियाद पर कि आतंकवादी के संगठन है। आप कैसे तोड़ सकते हैं?
बच्चों से क्या मैसेज है?
देखिए सुनिए एक बार, नहीं बात सुनिए, इनका मकसद यह है कि मदरसों को कम किया जाए। और मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं कि एक वक्त आएगा कि RSS के लोग बोलेंगे कि इन मदरसों में अब आप उर्दू और अरबिक मत पढ़ाइए, देखते जाइए।
ऐसा होगा, आसमान गिरेगा, बारिश होगी, मिट्टी से।
आसमान नहीं गिरेगा, आसमान नहीं गिरेगा, आसमान नहीं।
अरे सर क्यों डराते हैं?
सुनिए, डराने का नहीं है मैडम,
डरा रहे हैं प्रभु, आप डरा रहे हैं। आप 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 24/7 ये करते हैं सर।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, डराने नहीं,
सुनिए कैसे, मैं बताती हूँ।
डरा डराने का नहीं है। देखिए,
बोगाई गांव के उस मदरसे में एक ऐसा व्यक्ति था जो असिस्टेंट टीचर की पोस्ट पर था, आतंकी संगठन से उसका रिश्ता था, और ये स्टेट की तरफ से वो बुलडोजर नहीं चला है।
अच्छा, वेरी गुड, वेरी गुड।
असम सरकार ऑन रिकॉर्ड कह रही है कि हमने नहीं चलाया बुलडोजर, वहां के नागरिकों ने।
अगर आ, आ, मैं मैं आपको अगर फोन मैं आपको फोन खोल के बता दूंगा कि कितनी सरासर झूठ बोला जा रहा है आपको और देश को।
वो मदरसा तीन साल से बनकर काम कर रहा था। दूसरा बोजाई गांव में जो मदरसा तोड़ा गया, सेक्शन 26 डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट की नोटिस दी गई। तीसरा, यस, उसका एक काम करने वाला आतंकी संगठन से कांटेक्ट पर पकड़ा गया, उसको सजा दिलवाई, हमको इतराज नहीं है। मगर जो मदरसा तीन साल से काम कर रहा है उसको आप डिजास्टर मैनेजमेंट नोटिस देते हैं। सुबह डेढ़ बजे, दोपहर के नहीं, 260 बच्चों को गांव गांव के लोग अपने घर में रखते हैं और आप मदरसा तोड़ देते हैं, आठ घंटे की नोटिस देते हैं। कौन सी गवर्नेंस है बताइए आप, कौन सी गवर्नेंस है ये?
वो वो स्थानीय लोग खुद कह रहे हैं कि हमने तोड़ा है,
झूठ बोल रहे हैं। देखिए, ये एक, एक चीज होती है स्टॉकहोम सिंड्रोम, वो बेचारे पूरे स्टॉकहोम सिंड्रोम का शिकार हैं।
डर कर कह रहे हैं।
बिल्कुल।